हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। दोस्तों मैं लेके आया हूं दोस्तों Essential English Grammar का एक बहुत ही शानदार यूनिट। बहुत ही टाइम से हम लोग दोस्तों आर्टिकल्स पढ़ते जा रहे हैं, ए एन और द के बारे में जानते जा रहे हैं। द जो आर्टिकल है उसको डिटेल में हमें पढ़ना है। पिछले वीडियो में, जो कि बहुत छोटा सा वीडियो था, लेकिन बहुत डिटेल में हमने समझा कि अगर कोई चीज जनरल है, बहुत ही कॉमन सी बात कर रहे हो, कोई स्पेसिफिक एक चीज की बात नहीं कर रहे हो। अब मैं बार बार ये वर्ड बोलता तो हूं स्पेसिफिक। दोस्तों स्पेसिफिक का मतलब क्या है? स्पेसिफिक का मतलब है आपने सारी चीजों को छोड़ के उसी चीज की बात करी। जैसे फॉर एग्जांपल यह वाला बोर्ड, तो मैंने सारे बोर्ड्स की बात नहीं करी, मैंने इस वाले बोर्ड की बात। जनरल अगर मैं कहूं तो ऐसा कहा जा सकता है कि एक टीचर को बोर्ड जो है बहुत हेल्प करता है। अब एक टीचर को बोर्ड हेल्प करता है, टीचर भी बहुत जनरल है, किस टीचर की बात कर रहे हो, कोई स्पेसिफिक नहीं है। बोर्ड भी बहुत जनरल है, किसी स्पेसिफिक बोर्ड की बात नहीं। स्पेसिफिक का मतलब क्या होता है? यार ये वाला जो बोर्ड है ना, ये मेरे बहुत काम आता है, ये वाला बोर्ड, द बोर्ड, मतलब हम जहां एक ही चीज की स्पेसिफिक एक चीज की बात कर रहे हैं वहीं पे हम द लगाते हैं, अन्यथा फिर हम द नहीं लगाते हैं। चलिए लिए चलता हूं मैं चैप्टर पे आगे आपको। दोस्तों आराम से देखिए इस चैप्टर को, चैप्टर नंबर 72 हम पढ़ने वाले हैं। द, द का मतलब है नेम्स ऑफ प्लेसेस। दोस्तों होमवर्क मैं दे रहा हूं आपको बिल्कुल लगातार, आप में से कई सारे विद्यार्थी स्किप कर रहे हैं। मुझे आपत्ति किसी बात से नहीं है, मुझे तकलीफ किसी बात से नहीं है दोस्तों, तकलीफ आपको होगी। मेरी बात को समझिएगा, जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं और उस चैप्टर के क्वेश्चंस हम कर रहे हैं और उसका होमवर्क अगर साथ-साथ ना करें तो मजा नहीं आएगा। कैम्ब्रिज पब्लिकेशन की बहुत ही प्यारी किताब है ये, और प्लीज इस बात पे ध्यान दीजिए, जहां भी मैं होमवर्क दे रहा हूं वो होमवर्क जरूर करिए। चलिए मैं लिए चलता हूं दोस्तों the plus names of places. कौन कौन सी प्लेसेस के नाम से पहले हमें द लगाना है, चलिए थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। प्लेस जो कि है कॉन्टिनेंट्स, यानी हिंदी में अपन कहते हैं महाद्वीप, कंट्रीज यानी देश, स्टेट्स यानी राज्य, आइलैंड्स यानी कि द्वीप, और टाउन्स का मतलब होता है बहुत सारे गांव, मतलब कस्बे। बात को समझिएगा, in general we do not use the plus names of places, यानी continents, countries, states, islands, towns के नाम से पहले द का प्रयोग नहीं करना है, नहीं करना है, नहीं करना है। We do not use it. France is a very large country, not the France. एक कंट्री का नाम है France. Cairo is capital of Egypt, ना कायरो से पहले द लगा, ना इजिप्ट से पहले द लगा। Corsica is an island in the Mediterranean, Mediterranean का एक आइलैंड है, कौन सा? कॉर्सिका। पेरू जो है साउथ अमेरिका में है।
But we use the in the names with republic या स्टेट्स या किंगडम, ऐसा कुछ अगर लिखा हुआ आएगा वहां पे द आएगा। The Republic of Ireland, the Irish Republican, the United States of America, the USA. ऐसा क्यों? उसका आंसर बहुत क्लियर आपके सामने आज कर देते हैं दोस्तों। जो ग्रुप ऑफ कंट्रीज हैं, जो ग्रुप ऑफ स्टेट्स हैं, वो यूनाइट हुई हैं, एक हुई हैं। रिपब्लिक का मतलब क्या है? एक होके संविधान बना है। जहां भी ऐसा हुआ है, रिपब्लिक को हिंदी में कहते हैं गणतंत्र। जहां ये रिपब्लिक आएगा, जहां ये यूनाइटेड हो रही हैं, वहां द जरूर आएगा। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको और आगे। द एस, एस का मतलब है plural names. We use the plus plural names of country, islands, mountains. Plural names क्यों दोस्तों? क्योंकि वो ग्रुप ऑफ कंट्रीज हैं। द नीदरलैंड्स एक कंट्री नहीं है, पहले कंट्री हुआ करती थी होलैंड, अब उसका एक्चुअल नाम हो गया है द नीदरलैंड्स। जो आसपास के कुछ द्वीप हैं उनको जोड़ दिया गया है the Netherlands, the Canary Islands, the Philippines. जहां भी ऐसा होगा प्लूरल नेम होगा, वहां द लगेगा। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहां पे समझिएगा, सीज, रिवर्स, इनके जो नाम हैं द लगाना है आपको। जैसे the Atlantic Ocean, the Nile, Neel Nile जो भी कहते हैं, the Mediterranean Sea, the Suez Canal, the Amazon, ये भी रिवर का नाम है, the Black Sea, the Red Sea, ठीक है ना, द डेड सी आपने सुना होगा। तो जो भी सीज हैं, ओशंस हैं, रिवर्स हैं, उनके नाम के आगे, कैनल्स हैं, उनके आगे द। तो जो बड़ी बड़ी वाटर बॉडीज है उनके नाम के आगे द लगाएंगे। अच्छा, और अगर प्लेसेस इन टाउन्स हैं, स्ट्रीट्स या building etcetera, in general we do not use the with the names of street, squares. जब ये स्ट्रीट्स, स्क्वायर्स कोई भी इस तरह के आते हैं उनमें द नहीं लगाना है। जैसे Kevin lives in Newton Street, where is Highfield Road, Times Square is in New York. तो सिटी के नाम के आगे भी द नहीं है, उसमें कोई स्क्वायर है, कोई आ, कोई कोई सर्कल है, कोई उनके आगे द नहीं है, कोई स्ट्रीट का नाम है, द नहीं लगाते हैं। We do not use the name of places और पर्सन, एयरपोर्ट, स्टेशन, यूनिवर्सिटी आदि। जो भी स्टेशन के नाम अगर पर्सन के नाम है और उसके साथ अगर एयरपोर्ट, स्टेशन वगैरह लिखा हुआ है, देखिए एक वीडियो में हमने देखा था पिछले या उससे पिछले वाले में, जनरल वर्ड अगर एयरपोर्ट ले रहे हो तो उस सिटी का वही एयरपोर्ट है, उस सिटी का वही रेलवे स्टेशन है, कोई द लगा, मतलब वहां द लगाएंगे, वहां द लगाएंगे। यहां पे अगर किसी का नाम आ जाता है तो द नहीं लगेगा। जैसे कैनेडी एयरपोर्ट, कोई द लगाने की जरूरत नहीं है। वेस्टमिंस्टर एबे, कोई द लगाने की जरूरत नहीं है। Victoria station, Edinburgh Castle, Cambridge University, किसी प्रकार का द नहीं लगेगा। But usually we use the plus names of hotels, restaurants, pubs, cinema, theatres. इनके अगर नाम हो, क्यों ऐसा देखिए डिफरेंस। एक सिटी के अंदर आमतौर पे स्टेशन एक ही होगा, तो जब एक ही होगा तो द लगेगा, द स्टेशन, द एयरपोर्ट। नाम आ गया तो फिर वही एडजेक्टिव का काम कर देगा। मेरी बात सुनिएगा, नाम आ गया तो वही एडजेक्टिव का काम कर देगा, द लगाने की जरूरत नहीं। लेकिन उसी सिटी में बहुत सारी होटल्स हैं, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं, बहुत सारे पब, सिनेमाज, थिएटर्स आदि बहुत सारे हैं। जब ये बहुत सारे हैं तो the Hilton hotel, the science museum, the national theatre, the Tate gallery, तो जहां पे इस तरह का नाम आएगा वहां आपको द लगाना है, ये बात का ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट बात है दोस्तों ऑफ की, ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। यहां हमको द लगाना है नेम्स विद ऑफ डैश, यानी इसे हम रूल कहते हैं noun of noun. Noun of noun क्या मतलब है? The Republic of Ireland, the Great Wall of China, the Bank of England, the Tower of London, the dash of dash, the dash of dash, the north, the south, the east, the west, the middle of. ये आपको बताया जा चुका है पहले भी, बहुत ही महत्वपूर्ण है। डायरेक्शंस के नाम के आगे द लगाना है। I have been to the north of Italy but not to the south, यहां भी द लगा और यहां भी द लगा। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण एक यूनिट हमने यहां कंप्लीट की है। अब आ जाएं एक्सरसाइज पे दोस्तों। पहली जो एक्सरसाइज है उसमें इंग्लिश कम ज्योग्राफी ज्यादा है, तो आप सभी विद्यार्थी जिनकी ज्योग्राफी अच्छी है वो स्वयं कर लें, मैं इसे नहीं करवा रहा हूं, मैं होमवर्क दे रहा हूं। क्यों होमवर्क दे रहा हूं दोस्तों? क्योंकि यहां पे आपको सारे के सारे नंबर्स भी गिवन है, कुछ नया नहीं है। एक तरफ मैप खोलिए, सारे के सारे काम हो जाएंगे, ये आप स्वयं कर लें। मैं लिए चलता हूं उससे भी महत्वपूर्ण, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। जो भी हमने अभी तक पढ़ा है उसको सारे को अच्छे से करना है, ठीक है ना। Kevin lives in Newton Street, कोई तरह की प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? न्यूटन स्ट्रीट एक स्ट्रीट का नाम है, कोई तरह का द नहीं लगेगा। We went to see a play at the National Theatre, theatre हो गया, म्यूजिक हो गया, सिनेमा हो गया, होटल हो गया, रेस्टोरेंट हो गया, पब हो गया, द लगाओगे, ये ध्यान रखना है, द लगाओगे। Have you ever been to China, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। चाइना वैसे अभी मुझे जाना भी नहीं है, जाना चाहूंगा भी नहीं मैं, लेकिन ये तो पूछ रहा है क्या कभी गए हो भाई चाइना।
Have you ever been to the Philippines? क्या डिफरेंस है दोस्तों? चाइना एक जनरल कंट्री है, जैसे इंडिया एक कंट्री है, श्रीलंका एक कंट्री है, अमेरिका एक कंट्री है, इनमें द नहीं लगाते। अमेरिका की जगह the United States of America करोगे तो the United States of America, the Republic of India, the Republic of China. और जो भी प्लूरल कंट्री के नाम है, कंट्री के प्लूरल नाम है, द फिलीपाइंस, द लगाया हमने। Have you ever been to the south of France? आपको बताया था कोई भी ऑफ वाला नियम लगा दीजिए या डायरेक्शन वाला नियम लगा लीजिए, ऑफ तो लगेगा ही लगेगा। आगे देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्या कह रहा है ये। आगे दोस्तों ये कह रहा है रीगल, रीगल सिनेमा, सिनेमा के नाम के आगे द लगाते हैं। आपको पता होगा, बता चुका हूं मैं, सिनेमा के नाम के आगे, थिएटर के नाम के आगे द लगेगा ही लगेगा, लेकिन स्ट्रीट के नाम के आगे कुछ भी नहीं लगेगा। अगर ये स्ट्रीट नेम है तो कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है। Can you tell me where the museum of modern art, the museum of modern art, आपको याद होगा म्यूजियम के नाम के आगे द लगाना है। यूरोप एक कॉन्टिनेंट है, ऑस्ट्रेलिया एक कॉन्टिनेंट है, किसी जगह भी द लगाने की जरूरत ही नहीं है आपको। याद रखिए किसी भी प्रकार का द नहीं लगेगा। बेल्जियम, इसमें द नहीं लगेगा। Smaller than the Netherlands, lands आया है, एस आया है, जरूर लगेगा। क्वेश्चन नंबर 9 में किसी जगह द नहीं लगेगा, लेकिन 10 में जरूर लगेगा। बेल्जियम के आगे तो नहीं, नीदरलैंड्स के आगे जरूर। प्लूरल नाम आपको याद होगा अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए साहब, विच रिवर इज लॉन्गर? दोस्तों द मिसिसिपी, द नाइल, ध्यान रखिएगा, गलती मत करिएगा, दोनों में द लगाना है, भूलना नहीं है गलती से भी, दोनों में द लगेगा, दोनों ही नदियों के नाम है। Did you go to the National Gallery? दोस्तों नेशनल गैलरी जैसा आपका थिएटर हो गया, सिनेमा हो गया, ये म्यूजियम का टाइप हो गया, द तो लगाना ही पड़ेगा। Where do you stay? At Park Hotel, Park, the Park Hotel. दोस्तों हमने कहा था हडसन में कोई द नहीं लगेगा क्योंकि सिटी का नाम है, लेकिन पार्क होटल से पहले द जरूर लगेगा, जरूर लगेगा। क्यों? होटल का नाम है। How far is from Trafalgar Square? Trafalgar Square कोई तरह का द लगाने की जरूरत नहीं है। विक्टोरिया स्टेट्स कोई द लगाने की जरूरत नहीं है, यानी 14 नंबर इज ओके, एकदम फर्स्ट क्लास है। रॉकी माउंटेन्स द लगेगा दोस्तों, रॉकी माउंटेन्स एक तरह का माउंटेन्स है, द लगेगा। आर इन नॉर्थ अमेरिका, यहां ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये एक कॉन्टिनेंट, महाद्वीप का नाम है, कोई द नहीं लगाना है। दोस्तों बस एक एक बात मैं जो बता रहा हूं ध्यान से देखते जाइएगा। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं दोस्तों 16 पे। टेक्सास एक तरह की सिटी का नाम है, कोई आर्टिकल नहीं चाहिए, कोई द नहीं चाहिए, famous for oil and cowboys, okay है, कोई दिक्कत नहीं है।
पनामा कैनाल्स दोस्तों ये द लगेगा, पनामा कैनाल, कैनाल के आगे the. Atlantic Ocean, the Atlantic Ocean. Pacific Ocean, the Pacific Ocean. तीन द लगेंगे एक ही वाक्य में, वाक्य नंबर सत्रह, सेवनटीन नंबर सेंटेंस में तीन जगह द लगेंगे। ओशंस के नाम के आगे द लगता है, कैनल्स के नाम के आगे भी द लगता है। I hope to go to the United States, the United States. दोस्तों ये जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं ना, मैंने पहले भी कहा बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर कह रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज कोशिश करिए इनके पॉइंटर्स अपनी कॉपी में बना लें, जब भी होगा एक बार रिव्यू करने को रहेगा। कोई चीज अगर नहीं समझ में आती है मेरा वीडियो फिर से देख लें, आपको चीजें समझ आ जाएंगी। आपको फिर भी लगता है कुछ जगह क्वेश्चन डाउट रह गया, कुछ जगह मैं फास्ट चला गया, आपका इंटरेक्शन नहीं हुआ, नॉट टू वरी दोस्तों, कमेंट बॉक्स किस लिए है, अच्छा लगे तो वहां कमेंट्स करिए, मैं रिप्लाई करूंगा। अगर आपको बुरा लगे तो कमेंट करिए, मैं रिप्लाई करूंगा। कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, कुछ भी आपको पूछना है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। हम दोस्तों एक एक कमेंट हमारे लिए महत्वपूर्ण होता है। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है शेयर करिए। बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मैं देख रहा हूं जो सब्सक्राइबर नहीं है। दोस्तों सब्सक्राइबर अगर आप नहीं हैं तो फिर आप बहुत बड़ी चीज मिस कर रहे हैं। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को। दोस्तों चैनल को सब्सक्रिप्शन से कोई भी नई चीज हो सकता है अभी आपके, आपको पता है कि इतने बजे Raymond Murphy आएगी, इतने बजे एसपी बख्शी आएगी, कुछ नया अगर हम देंगे वो मिस ना हो जाए आपसे। प्लीज मैं आप लोगों से सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, सब्सक्राइब करिए और अपने मित्र को शेयर करिए, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। चलिए लिए चलता हूं दोस्तों। Many comes from a small town in the west of Ireland. West से पहले एक द लगेगा, west of Ireland. Alan studied, Alan इंसान का नाम है, कोई आर्टिकल नहीं। फिजिक्स सब्जेक्ट का नाम है, कोई आर्टिकल नहीं। द मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी कोई आर्टिकल नहीं, क्योंकि यूनिवर्सिटी के नाम के आगे द नहीं लगाते हैं। तो दोस्तों यहां हमारा एक और बहुत प्यारा यूनिट खत्म होता है। यहां पे सारी चीजों को फिनिश करते आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट यूनिट पर। Thank you and take.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.